पस्चिम बंगाल में डॉक्टरों की हरताल जारी है इंडियन मेडिकल एसोशेशन भी हरताली डॉक्टरों के समर्थन में आ गया है देश के 19 राज्यों के डॉक्टरों ने एक साथ मिलकर 17 जून को पूरे भारत में श्ट्राइक की घोशना की है तो वहीं इस सुग्र मामले को लेकर अर्थ परकाश के समधाता ने चंडिगड इंडियन मेडिकल एसोशेशन के सेक्रेटरी डॉक्टर हर्दीप सिंग जी से खास बात चित की चलिए आपको दिखाते हैं साज्जी अगर आप इस मुद्धे को शुरू से देखी तो कारण बहुती सिंपल और सीधा है हमारी मांग सिर्फ एक है के हमें जीने का अधिकार दिया है जो की हुमन राइट्स चार्टर का सबसे पहला है कि हर बंदे को अपना एक डिगनेफाइड मैनर में जीने कादिकार होना चाहिए आप शाहिए जानते ही होंगे कुछ दिन पहले बिल्लाल के एक मेडिकल कॉलेज में एक घटना कटी के एक बज़र्ग दिखती को अस्पिताल में लाया गया जो कि 85 साल का था और बहुत ही गंवीर स्थिति में उस बुज़र्ग की डॉक्टरों ने जी जान कोशिश करने के बावजूद जान नहीं बचा सकी इस कारण से उनके उपर जान लेवा घातक हमला किया गया हमारी मांग सर्फ यह है कि इस तरह के घातक हमले ना हो इसको प्रवेंट करने के लिए इसको रोपने के लिए सरकार कोई एक बहुत स्ट्रिक्ट लॉग नाए जिससे यह एक डेटरेंट हो कि कोई भी आके काम करने वकट कोई धंगा न सके उनके उपर अटैक ना कर सके अगर आप किसी भी डॉक्टर को देखिए वह आठाट गंटे बारा बारा घंटे काम करता है से अपनी परिवार चोड़ के अपनी पर्सन सारी जरूरतों को छोड़ के त्याग के सिर्फ ताकि उसका पर अगर अगर आप उसी डॉक्टर के ऊपर एक गातक हमला करेंगे, तो वो अपना काम नहीं करता है। तो किस परकार की सुरक्षा चाते हैं सरकार से, कि वो डॉक्टर के लिए वो सुरक्षा पुरदान की जाए। देखिए, इस तरह की सिचुएशन का, इस तरह की स्थिती का जो समाधान है, वो किसी एक चीज़ से नहीं है। सुरक्षा उसमें से एक हिस्सा है और इसके साथ साथ एक बहुत ही स्ट्रॉंग लाउ सेंटरल लेवल पे होना बहुत ज़रूरी है। जो कि ऐसी घटनाएं फ्यूचर में हो उसका एक डेटरेंट बने है। अगर पोई ऐसा करने की कोशिश करता है तो लाउ ऐसा हो के उसको सक्त सक्त सजा मिलें। हम तो कहह रहे हैं कि घुम्र कैद की सजा मिलें। ताकि कोई और वो घटना को और या वो चीज़ को रिपीट करने की दुबारा हिमत नागा है। ठीक, लेकिन सर अगर एक तरह से इंसानियत की बात की जाए तो आया दिल पेशन आते रहते हैं, तो उस दुरान सतारा तारी को कुछ ऐसा कोई खास वो आगया मरीज, तो इसके कैसे ट्रीटमेंट किया जाएगा? देखिए, अगर आप एमर्जनसी की बात कर रहे हैं, तो मैं आपको यह बताना चाहूँगा कि जिस दिन से यह घटना घटी है, तब से लेके आज तक किसी भी हस्पताल में कोई भी एमर्जनसी बंद नहीं की देगा, कोई मरीज जो की अपनी जान से जूज रहा है, जिसको बहुत जारा बिमारी है, को मेजर केस है, उस मरीज का उसी तरह से इलाज हो रहा है, जैसे पहले होता है, यानि की एमर्जनसी ओपन रहेंगी, सारी एमर्जनसी ओपन रहेंगी, हमने कभी भी एमर्जनसी बंद करने का एलान नहीं किया है, विकाज हम चाहते हैं कि कोई और कुछ ऐसी कारन होते हैं कि कुई किसी वाजा से नहीं जाबाता है इलाज कराने को ऐक पडिक निगालता है और पिडी में जाने के लिए ता कि वह अपना ट्रेटमेंट करा सके तो वह पेशन का क्या होगा सर देखे ऐसा है कि कि इस थिती के अंदर लोगों को सोचना चाहिए जब वो डॉक्टर के उपर हमला करते हैं। अगर आपको डॉक्टर की जरूरत है। आपको लगता है कि डॉक्टर आपको फायदा पुंचा रहा है आपकी जान बचा रहा है। तो आप उसका समर्थन क्यों नहीं करते हैं। आज तक जब से ये घटना घटी है अभी तक हमारे को सुसाइटी में इसे कहीं और से समर्थन नहीं मिला है। सिर्फ डॉक्टर्स एजिटेट कर रहे हैं। कोई आम आदमी उठके सामने नहीं आया कि ये जिस ने किया डॉक्टर के उपर हमला किया बहुत गलत था। अगर पॉलेटीशन एसी बात करेंगे जो कि माने मुकमंत्री जी बंगाल के मैडम ने की है। बहुत शर्मनाक और निंदा जनक पात है। तो ये उनको समझना चाहिए कि एक टाइम आता है जब घड़ा भर जाता है। जब हम भी मजबूर होके ये स्टेप उठा रहे हैं हमें को बहुत खुशी नहीं मिल रही है लोगों को तक्रीफ में हम जानते हैं लोगों को हमारा समर्थन करना चाहिए जिन लोगों ने ये किया है उनको लौ एक प्रॉपर वे में उनको दन दे उनको प्रॉसिक्यूट करें और इस तरह कब उसके उपर प्रॉसिक्यूशन होना चाहिए कि कोई और दुबारा ये काम करने की हिम्मत ना करें। अगर हड़ताल के बाद सरकार आपके में जो जरूरते हैं पूरी नहीं करते हैं तो आप लगों का का एक्षिन होगा से इस चीज़ के लिए मैं अभी कमेंट नहीं कर सकता हूँ हमारी वारतालाब सेंट्रल आइयम में से अगर ऐसी स्थिथी आती है जो मैं होब करता हूँ क्यों के ना आए अगर ऐसी आती है तो उसका फैसला बाद में किया जाएगा थी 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 थैंकियो संब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें